हेलो एवरीवन, मैं हूँ पूनम और आपका स्वागत है मेरे किचन में। आज मैं आपके साथ शेयर करूँगी सोयाबीन की बहुत ही हेल्दी और tasty रेसिपी। सोयाबीन में बहुत सारा protein होता है तो हमें अपने खाने में इसे ज़रूर शामिल करना चाहिए। सोयाबीन की बहुत सारी डिशेस बनती हैं, सब्जी और पकौड़े तो हम अक्सर ही बनाते हैं। आज मैं कुछ डिफरेंट रेसिपी आपके लिए लेकर आई हूँ, तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। इसे बनाने के लिए मैंने सोयाबीन को गर्म पानी में बॉईल कर लिया है। अब इसे बॉईल करने के बाद अच्छे से धोकर इसे ठंडा कर लेंगे और सारा पानी निकाल देंगे। इसके बाद मैंने इसे मिक्सर जार में ट्रांसफ़र कर लिया है। इसे हमें अब दरदरा पीस लेना है। ये पीस ना रहा हो तो इस समय पे एक से दो चम्मच पानी का यूज़ कर सकते हैं, बहुत ज़्यादा पानी ना डालें। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं दरदरा इसे मैंने पीस लिया है। इसे अब दूसरे बर्तन में ट्रांसफ़र कर लेंगे। तो दूसरे बर्तन में मैंने इसे ट्रांसफ़र कर लिया है। अब एक कढ़ाई को गर्म कर लेंगे और उसमें डाल लेंगे सरसों का तेल। तो कढ़ाई में मैंने एक बड़े चम्मच तेल डाल लिया है, इसे गर्म होने देंगे और जैसे ही गर्म हो जाता है तो एक छोटी चम्मच जीरा चटका लेंगे। जीरा को चटक जाने देंगे। उसके बाद लहसुन, अदरक और हरी मिर्च का दरदरा कुटा हुआ पेस्ट इसमें डाल देंगे और इसे एक मिनट के लिए भून लेंगे। जैसे ही लहसुन और मिर्ची का कच्चापन दूर हो जाए, हम इसमें कुछ सूखे मसाले ऐड कर लेंगे। तो उसे एक से दो मिनट भूनते हुए हो गए हैं तो इसमें कुछ सूखे मसाले ऐड कर लेते हैं। तो सबसे पहले एक छोटी चम्मच हल्दी पाउडर ऐड कर लेंगे, एक चम्मच धनिया पाउडर डाल लेंगे, एक चम्मच चाट मसाला डाल लेंगे, एक चम्मच रेड चिली पाउडर डाल लेंगे। तो रेड चिली आप ध्यान से डालें क्योंकि हमने इसमें हरी मिर्च भी डाली है। एक चम्मच गरम मसाला पाउडर डाल लेंगे। अब इन सबको भून लेंगे जब तक कि मसालों से तेल ना निकलने लगे। सारे सूखे मसाले मैंने छोटे चम्मच से डाले हैं। अब मसाला हमारा भून गया है तो यहाँ पे जो हमने सोयाबीन चंक्स को पीस कर रखा था उसे इसमें डाल देंगे और इसे भी लो फ्लेम पे चार से पाँच मिनट के लिए भून लेंगे। या फिर इसे तब तक भूनना है जब तक इसमें थोड़ा बहुत जो पानी है वो सूख ना जाए और ये अच्छे से भून ना जाए। सोयाबीन को मैंने एक से दो मिनट भून लिया है तो इसी समय पे अब स्वाद अनुसार नमक डाल लेंगे। नमक मैंने डाल लिया है और इसे फिर से एक बार मिक्स करेंगे और दो से तीन मिनट फिर से भून लेंगे। यहाँ पे इसे मिक्स करने के बाद आप यहाँ पे नमक टेस्ट कर सकते हैं और कम लगे तो और भी डाल सकते हैं। दो से तीन मिनट सोयाबीन को भूनते हुए हो गए हैं और सोयाबीन हमारा भून भी चुका है, आप देख सकते हैं कलर भी बहुत अच्छा सा आ गया है। तो यहाँ पे अगर आप टेस्ट करेंगे तो इस समय पे इसका टेस्ट काफ़ी अच्छा लगता है। तो इसे साइड रख देते हैं और चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस की तरफ। तो आज हम बनाने जा रहे हैं सोयाबीन के पराठे। इसके लिए मैंने गेहूँ का आटा ले लिया है। अब इसमें स्वाद अनुसार नमक डाल लेंगे। इसी के साथ एक छोटी चम्मच अजवाइन डाल देंगे। इससे डाइजेशन अच्छा रहता है। जब भी पराठे बनाए तो अजवाइन ज़रूर डालें। और उस साथ ही मैंने एक छोटी चम्मच कलौंजी के सीड भी डाल लिए हैं। अब मोयन के लिए घी या तेल डाल देंगे दो चम्मच और आटे को अच्छे से मिक्स करके उसमें थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर इसका एक सॉफ्ट डो तैयार करेंगे। जैसा कि हम रोटी के लिए लगाते हैं, जब भी आप स्टफिंग वाले पराठे बना रहे हैं तो रोटी के जैसा अगर डो लगाएंगे तो आपकी जो स्टफिंग है वो बहुत अच्छे से अंदर फैलेगी और बेलने में आसानी होगी और पराठे भी फटेंगे नहीं।
तो यहाँ पे डो मैंने लगा लिया, यहाँ पे आप देख सकते हैं डो अच्छा सॉफ्ट है। अब इसे ढक कर 10 मिनट के लिए रेस्ट करने देते हैं। 10 मिनट के बाद आटे को फिर से अच्छे से मल देंगे ताकि आटा हमारा अच्छे से सॉफ्ट हो जाए। तो 10 मिनट हो गए थे, आटे को मैंने मल लिया है और उसका एक पेड़ा काट लिया है। अब इस तरह से हाथों से दबाते हुए इसकी एक कटोरी बना लेंगे। जैसे कोई भी स्टफिंग वाले पराठे की बनाते हैं, आपसे नहीं होता है तो आप इसे बेल भी सकते हैं। कटोरी बना लेने के बाद जो हमने सोयाबीन का मिक्सचर बना के रखा था उसे इसमें फिल कर लेंगे। तो इसे बहुत अच्छे से एक से दो चम्मच आप फिल कर सकते हैं और हाथ अंगूठों इससे दबाते हुए इसे अच्छे से बंद कर लेंगे। इस पराठे को बेलना ना बहुत आसान होता है। इसमें फिलिंग अगर ज़्यादा भी हो जाती है तो ये बहुत जल्दी फटता नहीं है। तो इस तरह से मैंने बंद कर लिया है। ऊपर का जो एक्स्ट्रा जो आटा है उसे काट कर हटा देंगे, नहीं तो पराठा हमारा मोटा हो जाएगा। फिर से इसे अच्छे से रोल कर लेंगे। उसके बाद इसे थोड़ा सा डस्ट कर लें और हाथों की सहायता से जैसा मैंने वीडियो में बताया है इसे फिर से फ्लैट कर लेंगे। ऐसा करने से जो हमारी हमारी जो फीलिंग है वो चारों तरफ अच्छे से फैलेगी। इसके बाद इसे हल्के हाथों से बेलन से बेल लेंगे। बहुत आराम से ये बेलती है। इसे तब तक हमें बेलना है जब तक कि हल्के हल्के से अंदर की फीलिंग हमारी दिखाई न देने लगे। तो पराठा हमारा बेल चुका है। बेलने के बाद इसे डाल देंगे तवे पे। तो इधर तवे को मैंने गरम कर लिया था, तो इसे डाल देते हैं और एक ओर से दो से तीन मिनट सीखने देंगे। उसके बाद इसे पलट लेंगे। तो एक ओर से मैंने पलट लिया था, अब दूसरी ओर से भी इस तरह से चिटियाँ आने तक सेक लेंगे और उसे फिर से पलट लेंगे। उसके बाद ऊपर से दो से तीन चम्मच घी या तेल या बटर जो भी आप खाना चाहें उसे डाल लें। उसके बाद दो से तीन बार इसे उलटते पलटते हुए अच्छे से गोल्डन कलर आने तक सेक लें, जैसे कोई भी नॉर्मल पराठा सेकते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छा सा कलर इस पराठे का आ गया है और दोनों तरफ से मैंने एक दो बार पलट लिया है। तो हमारा पराठा बनकर तैयार है, इसे निकाल लेते हैं अब। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छा क्रिस्प पराठा बनकर तैयार हुआ है हमारा और इसका टेस्ट ना बहुत ही मज़ेदार है, बाकी पराठों से बिल्कुल हटकर है। यहाँ पे मैंने दूसरा पराठा भी सेक लिया है, तो आप पराठे का कलर देख सकते हैं, सॉफ्ट भी है, क्रिस्पी भी है। बहुत ही अच्छा सा पराठा बनकर तैयार हुआ है और टेस्ट तो इसका इतना लाजवाब है ना कि आप सोच नहीं सकते हैं। बहुत ही अलग सा टेस्ट इसका होता है। इसे आप ग्रीन चटनी के साथ या सॉस के साथ खा सकते हैं या दही के साथ मैं इसे सर्व कर रही हूँ। आप मेरी माने तो दही के साथ इसे खा के देखिए, बहुत ही गजब का टेस्ट इसका आता है। तो इसकी फीलिंग भी आप अंदर देखेंगे ना, बहुत अच्छे से पूरी एक जैसी हर ओर फैली है, कहीं कम कहीं ज़्यादा नहीं है, बहुत अच्छे से फैले। तो आप भी इस पराठे को मेरी तरह से ज़रूर ट्राई करें और लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें।